हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun पर। बच्चों, इस क्लास में हम लोग चर्चा करने वाले हैं वेक्टर्स के Multiplication की, राइट। अभी तक इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर को स्टार्ट किया था वेक्टर्स के प्रॉपर्टीज के साथ में, वेक्टर के नोटेशन के साथ में, देन हमने वेक्टर का एडिशन पढ़ा और सब्ट्रैक्शन पढ़ा। अब इन्हें ऐड और सब्ट्रैक्ट अलग-अलग तरीके से किया जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है मल्टीप्लाई भी अलग-अलग तरीके से किया जाता होगा। तो इस क्लास में हम लोग वेक्टर को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, जिसे हम vector product भी कहते हैं, वो सीखेंगे। क्लियर है यहां तक की बात? चलिए, तो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं जेई और नीट की, तो ये लेक्चर ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए हमारा जो कोर्स है बिलीवर्स बैच, जिसे हम नाम दे रहे हैं। इस बैच में बेटा आपको तैयारी करवाई जाएगी जेई और नीट लेवल की, साथ ही साथ आपको English भी एड ऑन सब्जेक्ट के रूप में मिल जाएगा, राइट। जो बच्चे क्लास 11th में आ गए उन सभी बच्चों के लिए ये कोर्स है और इस कोर्स में 11th के साथ साथ ही आपको जेई नीट की तैयारी करवाई जाएगी, राइट। ठीक है, यहां तक की बात समझ में आ गई। उसके अलावा बेटा बहुत ही, आ, सुपर फीचर्स इस बैच के हैं, जिसमें हम सभी सब्जेक्ट आपके Physics, Chemistry, Maths, Biology, साथ ही साथ English भी कवर करेंगे और 11th के साथ साथ आपकी जेई और नीट लेवल की तैयारी भी करवाई जाएगी। उसके अलावा आपको लास्ट ईयर का जो बिलीवर्स बैच है वो भी इस बैच के साथ में फ्री में ही दिया जा रहा है, ठीक है। उसके अलावा हर एक चैप्टर का चैप्टर टेस्ट होगा, चैप्टर के नोट्स होंगे और प्रैक्टिस करने के लिए आपको मिलेंगे ढेर सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो जल्द से जल्द बेटा हिस्सा बने इस बैच का, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है, आप सभी लोगों को बता देता हूं, ठीक है। अच्छे से समझ में आ गई है, आगे चलते हैं और कहानी को कंटिन्यू करते हैं। Vector product, ठीक है ना, हेडिंग डाल लीजिए बेटा, Vector product. Product मतलब Multiplication, ठीक है। तो जैसे बेटा वेक्टर का एडिशन अलग प्रकार से होता था, ऐसे उनका Multiplication भी अलग प्रकार से होता है। दो प्रकार का Multiplication होता है, एक होता है Dot Product बच्चों और दूसरा होता है क्रॉस प्रोडक्ट। क्या होता है भाई दूसरा? क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। यहां तक की बात समझ में आ गई। पहला होता है Dot Product और दूसरा होता है क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है सर। ये बात तो हमें समझ में आ गई कि वेक्टर को, अ, मल्टीप्लाई करने के दो तरीके होते होंगे। अब डॉट क्या है और क्रॉस क्या है इसे समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले चलो हेडिंग डाल लीजिए Dot Product, ठीक है। सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिए बच्चों Dot Product. दो वेक्टर का जब Dot Product करेंगे तो कैसे करेंगे, क्यों करेंगे बेटा, इसका रीजन आपको आगे जैसे ही आप लोग Physics कंटिन्यू करेंगे आप लोगों को पता चल जाएगा कि बहुत सारी क्वांटिटीज हैं जो बेसिकली डॉट से आती हैं, राइट। Dot Product क्यों किया जाता है, सबसे पहले हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कि लेट से हमारे पास में दो वेक्टर्स हैं, सुनना ध्यान से, हमारे पास में दो वेक्टर हैं, this is vector A ठीक है, and this is vector B, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल जो है लेट से बेटा थीटा है, क्या है? थीटा। तो इनका जो Dot Product दिखाया जाएगा, जो इनका Dot Product दिखाया जाएगा वो दिखाया जाएगा ए डॉट बी से, और इसे हम लिखेंगे ए बी कॉस थीटा। मतलब कि दो वेक्टर हैं, उन दो वेक्टर का Dot Product जो होगा बेटा वो कैसे लिखा जाएगा, ए का बी से हम अगर डॉट ले रहे हैं, मतलब ए को बी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, अरे जोड़ रहे हैं घटा रहे हैं तो मल्टीप्लाई भी हो ही सकते होंगे। तो हमने ए डॉट बी लिखा, ए डॉट बी लिखा तो बेटा ए डॉट बी को लिखने का मैथमेटिकल तरीका होगा कि ए का बी से अगर आप डॉट ले रहे हो, मतलब कि एक वेक्टर ए का बी वेक्टर के साथ में आप डॉट Multiplication कर रहे हो, है ना, Dot Product कर रहे हो, तो उसे लिख सकते हो आप A B cos theta. A क्या है? ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड, बी क्या है? बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, थीटा क्या है? दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल है। थीटा क्या है बच्चों? दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल है। यहां तक की बात समझ में आ गई सभी लोगों को, ठीक, क्लियर? अच्छा बेटा, Dot Product यूज क्यों हो रहा है? Dot Product को जनरली हम स्केलर प्रोडक्ट भी कहते हैं। क्या भी कहते हैं? स्केलर प्रोडक्ट। क्यों? क्योंकि जब हम दो क्वांटिटीज को, दो वेक्टर क्वांटिटीज को, ये दोनों वेक्टर हैं, इनको जब Dot Product के थ्रू मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आएगा वो स्केलर होगा। तो जो रिजल्ट आएगा वो स्केलर होगा। जैसे कि वर्क, वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन वर्क में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट उनको मल्टीप्लाई करते हैं। वर्क की डेफिनेशन पता है ना, force multiplied by displacement, ninth class याद करो, वर्क होता है फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स भी एक क्या है बेटा, फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, वो भी वेक्टर क्वांटिटी है। दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो दोनों का Dot Product हुआ होगा, तब जाके जो उनका रिजल्ट निकल रहा है वर्क, वो एक स्केलर क्वांटिटी निकल रहा है। तो जब भी दो वेक्टर्स का डॉट करेंगे तो रिजल्ट जो निकलेगा वो एक स्केलर क्वांटिटी होगा। ये स्केलर है मतलब ये एक नंबर होगा। ए क्या है? मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर, तो एक नंबर होगा। बी क्या है? मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर, ये भी एक नंबर होगा। और कॉस थीटा तो आता ही कोई नंबर है, one by two I, root three by two I, zero I, one I, जो भी आए, ठीक है। तो जब हम दो वेक्टर को Dot Product के थ्रू मल्टीप्लाई करते हैं तो भाई जो रिजल्ट निकलता है that result is always scalar, वो एक नंबर निकलेगा। तो ऐसी Physics में बहुत सारी क्वांटिटीज होंगी, वेक्टर क्वांटिटीज, जो एक दूसरे से डॉट Multiplication हो रही होंगी और रिजल्ट एक स्केलर निकल रहा होगा। इसलिए इनको पढ़ना जरूरी है, इसलिए इनको पढ़ना जरूरी है। और दिखाएंगे कैसे, ए का बी के साथ डॉट, ए का मैग्नीट्यूड लिखो, बी का मैग्नीट्यूड लिखो और दोनों के बीच के एंगल का कॉस लिख दो, तो ए डॉट बी बराबर ए बी कॉस थीटा। ठीक है, बात यहां तक की समझ में आ गई सभी लोगों को, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई समस्या नहीं, ठीक। अच्छा, अब इसकी खास बातें लिख लेते हैं, सुनना जरा ध्यान से। अगर मैं ए का बी के साथ डॉट लेता हूं तो आता है ए बी कॉस थीटा, ठीक है। अगर मैं बी का ए के साथ डॉट लूंगा, बी डॉट ए, तो उसको लिखूँगा मैं बी का मैग्नीट्यूड, ए का मैग्नीट्यूड और दोनों के बीच के एंगल का कॉस, ठीक है। तो क्या ये भी इसी के ही बराबर आ रहा है? अरे एक नंबर है, मान लो ये चार है, ये तीन है और इसकी वैल्यू है वन, तो चार इंटू तीन इंटू वन, ये इसको ऐसे लिख लो three into four into one, multiply तो सेम ही आएगा। तीन नंबर है, उनको कैसे मल्टीप्लाई कर लो, आगे पीछे कैसे रख के मल्टीप्लाई कर लो, आंसर तो सेम ही आना है ना। और यहाँ पे नंबर ही आएगा, जो भी आंसर आएगा, यहाँ पे जो भी आंसर आएगा वो नंबर ही आएगा। तो यहाँ से हमारे पास एक और रिजल्ट आ गया बेटा, बहुत ही सिंपल, बहुत ही प्यारा रिजल्ट आया। क्या कि सबसे पहले हमें यही पता चला कि ए डॉट बी जो होता है वो बराबर होता है बी डॉट ए के, ठीक है ना। किसके बराबर होता है बेटा? बी डॉट ए के, ठीक है। ये प्रॉपर्टी है, आप सभी लोगों को पता होनी चाहिए, बहुत सिंपल सी बात है। दो वेक्टर है, उनको डॉट से मल्टीप्लाई कर ले तो पहले वेक्टर का मैग्नीट्यूड लिखो, दूसरे का मैग्नीट्यूड लिखो, दोनों के बीच के एंगल का कॉस लगा दो, खत्म कहानी, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है सभी लोगों को? अच्छा, अब इसकी छोटी मोटी प्रॉपर्टीज होती हैं, उन प्रॉपर्टीज को पढ़ लेते हैं बच्चों। आई होप आपने यहां तक की कहानी जो है नोट कर ली है बहुत अच्छे से। पहली प्रॉपर्टी क्या है बेटा, अगर हम ए का बी से डॉट ले रहे हैं, कोई दो वेक्टर है, यही दो वेक्टर माने हुए मैंने, जिनके बीच का एंगल है थीटा, तो उनका डॉट आता है, मतलब डॉट लेंगे, दो वेक्टर है, ये दो वेक्टर है, रिजल्ट स्केलर आ रहा है इनका, इनका रिजल्ट स्केलर आ रहा है, ठीक है ना, मतलब कोई नंबर निकल के आएगा। अच्छा, ए और बी का डॉट मैक्सिमम कब होगा? ए डॉट बी जो होगा ये मैक्सिमम कब होगा? ये मैक्सिमम तब होगा व्हेन कॉस थीटा मैक्सिमम होगा, कॉस थीटा मैक्सिमम होगा। और कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है बेटा? कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती है बच्चों वन। क्या होती है? वन। तो भैया ए और बी का जो डॉट आएगा, ठीक है ना, मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूं, वो आएगा ए इंटू बी, मतलब ए का मैग्नीट्यूड और बी का मैग्नीट्यूड का Multiplication. क्या आएगा भाई? अरे ये तो सारी चीजें आप छोटे छोटे बच्चे भी लिख सकते हैं। इसको मैक्सिमम करना है, क्या करूं, क्या करूं भाई मैक्सिमम करने के लिए? कॉस थीटा को वन कर दे यार, मैक्सिमम वैल्यू कॉस थीटा की वन होती है। तो क्या आ गया, दो वेक्टर हैं, उनका अगर आप लोग बेसिकली क्या कर रहे हो, Dot Product कर रहे हो और उनका मैक्सिमम वैल्यू ढूँढने की कोशिश कर रहे हो, तो मैक्सिमम सीधा सीधा निकलेगा, पहले का मैग्नीट्यूड लिख दो, दूसरे का मैग्नीट्यूड लिख दो, खत्म बात। कोई बहुत ज्यादा बड़ी ज्ञान की बात नहीं बताई है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है। एक प्रॉपर्टी तो ये होगी। अगली प्रॉपर्टी पे आते हैं बच्चों। अगली प्रॉपर्टी थोड़ी इंटरेस्टिंग है, देखना जरा ध्यान से, ध्यान से देखना। <clears throat> अगर मैं आप लोगों से कहूं, क्या कहूं कि कोई एक वेक्टर है ए, ठीक है, उसका खुद से ही डॉट लेना है आपको, मतलब क्या करना है, खुद से ही डॉट लेना है, मतलब ए वेक्टर है उसका खुद से ही डॉट लेना है, तो आप कैसे लोगे? आप कहोगे सर पहले का मैग्नीट्यूड लिखो, दूसरे का मैग्नीट्यूड लिखो, दोनों के बीच के एंगल का कॉस लिख दो। अब एक वेक्टर खुद अपने आप के तो पैरेलल ही होगा ना भाई, एक वेक्टर खुद अपने आप के तो पैरेलल ही होगा ना भाई, बिल्कुल सही बात है सर, होना तो पैरेलल ही चाहिए। कोई एक लाइन खींची, मैंने कहा बताओ इस लाइन का इसके अपने साथ एंगल क्या, आप कहोगे सर जीरो। तो एक वेक्टर है, उस वेक्टर का खुद के साथ एंगल जीरो होगा, ठीक है। तो खुद का खुद से जब डॉट लेते हैं, कोई भी एक वेक्टर हो, उसका खुद से जब डॉट लोगे तो रिजल्ट जो आएगा वो उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के बराबर आएगा भैया, क्योंकि कॉस जीरो क्या होता है, वन। कॉस जीरो क्या होता है, वन। खुद का खुद से डॉट लोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा भैया, मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। ठीक है, ठीक है, यहां तक की बात सभी लोगों को। अच्छा, अब मैं आप लोगों से एक और इंटरेस्टिंग बात पूछता हूं, ठीक है, और यहां से ये जो प्रॉपर्टी है इंपॉर्टेंट भी है, ये जो प्रॉपर्टी है ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। मैं आप लोगों से पूछता हूं, क्या पूछता हूं कि चलो भैया हमने माना कि दो वेक्टर है जिनके बीच का एंगल है थीटा, तो हम उसे लिखेंगे A dot B is equals to A B cos theta. आपने कहा जी सर ये तो अब हम चार बार लिख चुके हैं, अब ये हमें याद हो गई, ठीक। मैं कह रहा हूं कि ए डॉट बी जीरो कब होगा, मतलब दो वेक्टर हैं, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूं दो वेक्टर हैं जिनका खुद का कुछ मैग्नीट्यूड भी है, लेकिन उनका डॉट जो है वो जीरो आ रहा है। वो जीरो कब आएगा? वो जीरो तब आएगा जब कॉस थीटा जीरो होगा। When cos theta is zero. अरे भाई कॉस थीटा जीरो कब होता है? भाई कॉस थीटा जीरो कब होता है? जब थीटा 90 डिग्री होता है। मतलब कि अगर यहां पे मैं कॉस थीटा में थीटा की वैल्यू 90 रख दूं तो भाई जो डॉट आएगा वो जीरो आ जाएगा। इसका उल्टा मतलब समझने की कोशिश करो कि अगर ए डॉट बी जीरो है, इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि दोनों के बीच का एंगल 90 है, विच मींस कि A is perpendicular to P। अब ये हमें बहुत बार, बहुत बार, बहुत बार पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा कि कोई दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, कैसे पता करोगे? दोनों का डॉट जीरो कर लो, बस हो गया बात खत्म। कोई भी दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, कैसे पता करोगे? दोनों का डॉट जीरो करके देख लो भाई, दोनों का डॉट जीरो करके देख लीजिए। कोई भी रैंडम दो वेक्टर हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, क्या कैसे पता करोगे कि परपेंडिकुलर हैं कि नहीं? दोनों का डॉट जीरो कर लीजिए, बस पता चल जाएगा, हैं होंगे तो ठीक है, नहीं होंगे तो ठीक है। ठीक है भाई, आगे दोनों वेक्टर्स की परपेंडिकुलर होने की कंडीशन, ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक। अच्छा, अब अगली प्रॉपर्टी आती है, क्या प्रॉपर्टी है? ठीक है, अगर आपको कभी भी दो वेक्टर के बीच का एंगल पूछा जाए, angle between two vectors, कोई भी दो वेक्टर्स हैं और आपको कह दिया कि यार मेरे को ना दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल बता दे, मतलब आपको सवाल दिया कि भाई दो वेक्टर हैं उनके बीच का एंगल बता दे, तो आप क्या करोगे? ध्यान से सुनो, आप बहुत छोटा सा काम करोगे। आप पहले लिखोगे Dot Product, ठीक है, आपको पता चला डॉट लिखा, ये आया ए बी कॉस थीटा, ठीक है, तो ए बी से डिवाइड कर दो तो cos theta will come out as दोनों का डॉट और डिवाइडेड बाय दोनों का ही मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो यहां से थीटा आ जाएगा अपने पास कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स दोनों का डॉट डिवाइडेड बाय दोनों का ही मैग्नीट्यूड, ठीक है। क्या समझे इससे? थीटा क्या होता था बेटा? ये जो अपना इक्वेशन है इसमें थीटा क्या होता था? दोनों वेक्टर के बीच का एंगल, तो आ गया ना दो वेक्टर के बीच का एंगल। कैसे निकालेंगे? कुछ नहीं करना, डॉट का यूज करना है बस। डॉट का यूज करेंगे, यहां से कॉस थीटा निकल जाएगा, कॉस थीटा निकलेगा तो थीटा निकल जाएगा, बस खत्म बात, कहानी खत्म। दो वेक्टर को अगर परपेंडिकुलर प्रूव करना है तो दोनों का डॉट जीरो करो। दो वेक्टर के बीच का कोई भी व्हाटएवर बी द एंगल, कोई भी एंगल हो, निकालना है उस एंगल को, फिर डॉट यूज करो, ठीक। बहुत सिंपल सी कहानी है, इसमें तो कुछ है ही नहीं सर, बस यही है। ये इजी है बेटा, उससे ज्यादा इजी है जो हमने पढ़ा है ना अभी तक, उससे ज्यादा इजी है, ठीक है, क्लियर है। अब हम यूनिट वेक्टर्स पढ़ चुके हैं, यूनिट वेक्टर्स पढ़ चुके हैं। एक्स डायरेक्शन का unit vector I cap, Y direction का unit vector J cap, Z direction का unit vector के कैप, ठीक है। अच्छा, यूनिट वेक्टर्स का हम लोग डॉट निकालते हैं, ठीक है। चलो आई का आई से डॉट निकालो, ठीक है, जे का जे से डॉट निकालो और के का के से डॉट निकालो। चलो निकालो, निकाल सकते हो क्या? निकाल सकते हो क्या? अरे ये वेक्टर ही तो होते हैं, unit vector are also vector. ये ऐसे वेक्टर हैं जिनके स्पेसिफिक डायरेक्शन है और जिनका मैग्नीट्यूड वन है। डॉट निकालो दोनों का, निकालो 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 भाई। पहले का मैग्नीट्यूड वन, दूसरे का मैग्नीट्यूड वन। अब आई का आई के साथ एंगल कितना है? अरे आई कैप एक्स डायरेक्शन का unit vector, ये वाला आई कैप भी एक्स डायरेक्शन का unit vector, दोनों ही जब एक्स डायरेक्शन को प्रेजेंट कर रहे हैं तो दोनों के बीच का एंगल जीरो है, कॉस जीरो लिख दिया, तो आ गया one into one into one यानी कि वन, ठीक है। सिमिलर काम यहां होगा, वन वन, इसका मैग्नीट्यूड वन, इसका भी मैग्नीट्यूड वन, दोनों के बीच का एंगल जीरो, तो ये one into one into one यानी कि अगेन वन आ गया। अच्छा, के कैप का के कैप के साथ डॉट निकालो, पहले का मैग्नीट्यूड लिखो। भाई unit vector का मैग्नीट्यूड वन ही होता है ना, ये तो पता है ना सभी लोगों को, और कॉस जीरो भी वन होता है, तो ये भी वन आ गया। तो खुद का खुद से यूनिट वेक्टर में खुद का खुद से डॉट वन आएगा, यूनिट वेक्टर्स में खुद का खुद से डॉट वन आएगा, खुद का खुद से डॉट वन आएगा यूनिट वेक्टर्स में, ठीक है। आई का आई से, जे का जे से, के का के से जो डॉट आएगा that will always come out as one, ठीक है। क्या आएगा बच्चों? वन आएगा, ठीक है सर, यहां तक की बात तो समझ में आ गई। अच्छा, आई का जे से लेके दिखाना, जे का के, के, के से लेके दिखाओ, ठीक है, और के का आई से लेके दिखाओ, ले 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 फटाफट, मतलब परपेंडिकुलर्स का कोई भी डॉट ले लो। अब परपेंडिकुलर का लोगे तो इनके बीच एंगल 90 रहेगा, कॉस 90 जीरो हो जाएगा क्या भाई? मैं लिखूंगा इसका मैग्नीट्यूड, दूसरे का मैग्नीट्यूड, दोनों के बीच का एंगल का कॉस। अब आई और जे, आई है एक्स डायरेक्शन का unit vector, जे है वाई डायरेक्शन का unit vector, तो दोनों के बीच का एंगल कितना रहेगा 90 डिग्री, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे मैग्नीट्यूड तो वन ही रहता है unit vector का, this will also be 90 and this will also be 90, ठीक है। आगे बात समझ में, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, खत्म कहानी, खत्म भाई, खत्म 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 एकदम। आगे बात समझ में आ गई क्या बात समझ में बच्चों? तो खुद का खुद से unit vector का डॉट वन रहेगा हमेशा, और साथ ही साथ अगर हमें डॉट लेना है परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर्स का तो that will always come out as zero, that will always come out as zero, ठीक है। बात समझ में आ गई, ठीक, एकदम कतई क्लियर। अच्छा सुनो अब ध्यान से, हम लोग एक और काम कर सकते हैं। क्या काम कर सकते हैं हम लोग ना, कंपोनेंट फॉर्म में जब हमें वेक्टर्स दिए हों तो उनका डॉट कैसे करेंगे। मतलब अगर मान लो दो वेक्टर दे दें, ए वेक्टर दे दिया मैग्नीट्यूड, बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड दे दिया, दोनों के बीच का एंगल दे दिया, तो तो ए बी कॉस थीटा यानी कि ए डॉट बी बहुत इजीली निकल जाएगा। लेकिन सोच के देखो अगर आपको कंपोनेंट फॉर्म में दे दे दो वेक्टर्स, ठीक है, multiplication, vector multiplication in component form, dot product in component form डाल लो, dot product in component form, मतलब क्या है? मतलब यह है बेटा कि मान लो आप लोगों को ना एक वेक्टर दे दिया ए वेक्टर इस तरह से कंपोनेंट फॉर्म में, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, ठीक है। मतलब ये ए एक्स की जगह थ्री, ए वाई की जगह फोर, ए जेड की जगह फाइव, कुछ भी हो सकता है नंबर। और एक और वेक्टर दे दिया B vector, it is B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap, ठीक है। अब आपको क्या करना है भाई, अगर आप ए डॉट बी करोगे, अगर आप ए डॉट बी करोगे तो आपको लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, ए लिखो पहले, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, ठीक है। इसका डॉट लेना है आप लोगों को, किसके साथ डॉट लेना है, बी वेक्टर के साथ में, ठीक है। B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap, ठीक है। अब सुनो ध्यान से भाई, हमें पता है कि डॉट लेना है तो पहले इसका डिस्ट्रीब्-, ये बेसिकली बेटा डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, मतलब कि डॉट जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब पहले <clears throat> इसका डॉट लो इन तीनों के साथ, प्लस इसका डॉट लो इन तीनों के साथ, प्लस इसका डॉट लो इन तीनों के साथ। यही कहानी होगी क्या, एक एक का डॉट लेना पड़ेगा। अब मुझे पता है कि आई का आई के साथ जब डॉट लूंगा ना, इस आई के साथ, तो वो तो वन हो जाएगा, आई का आई के साथ डॉट लूंगा तो वन हो जाएगा, जे के साथ और आई का के के साथ डॉट जीरो हो जाएगा, साथ ही साथ जे का जे के साथ वन होगा, आई और के के साथ जीरो हो जाएगा, और के का भी के के साथ वन होगा, आई और जे के साथ जीरो हो जाएगा, ठीक है। मैं लिख भी देता हूं, ठीक है, इसको I write it here as, पहले इसका डॉट लिया इन तीनों के साथ तो आ गया A X B X I dot I, ठीक है, plus A X B Y I dot J, ठीक है, plus A X B Z और ये आएगा आई डॉट के, ठीक है ना भाई। ए और बी तो आपको पता ही है कांस्टेंट नंबर्स हैं, इनका तो डॉट होगा नहीं, वेक्टर्स का होता है, वेक्टर कौन है, आई जे के, तो आई का फिर के से हो गया। फिर ऐसे ही प्लस क्या करना है, अब इसका जे कैप वाले का तीनों के साथ डॉट लेना है, तो A Y J B X J dot I plus A Y B Y J dot J, ठीक है, plus A Z A Y B Z J dot K, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है, प्लस अब इसका तीनों के साथ लेना है, A Z B X K dot I plus A Z B Y K dot J plus A Z B Z K dot K, अब जो सिखाया आप लोगों को उसे यूज कर दो, अब जो सिखाया आप लोगों को उसे यूज कर दो। क्या सिखाया है कि आई का जे से या आई का के से, जे का के से, है ना, डॉट जो होगा मतलब जो परपेंडिकुलर unit vector है उनका डॉट जीरो होता है। तो आई का जे से जीरो हो गया बच्चों, आई का के से भी जीरो हो गया, फिर जे का आई से जीरो हो गया, फिर जे का के से जीरो हो गया, फिर के का आई से जीरो हो गया, फिर के का जे से जीरो हो गया। तो तीन टर्म्स बची अपने पास, तीन टर्म्स बची, एक तो ए एक्स बी एक्स, एक ए वाई बी वाई और एक ए जेड बी जेड। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। तो मैं यही लिख देता हूं कि ए डॉट बी जो अपने पास में आया ना, ए डॉट बी वो आया अपने पास में ए एक्स बी एक्स। ठीक है बच्चों, I डॉट आई तो वन होता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था, plus A Y B Y plus A Z B Z. भाई जे डॉट जे भी वन होता है और के डॉट के भी वन होता है। अपने पास में दो वेक्टर्स का dot product आ गया, अगर दोनों को हमें इस तरह से कंपोनेंट फॉर्म में दिया हुआ है तो क्या आ गया बेटा? देखो ध्यान से देखोगे तो तुम्हें ये समझ में आएगा, मतलब मैं तुम्हें बस तरीका सिखा रहा हूं कि एग्जैक्टली आप लोग किस तरह से कम टाइम में किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, ऐसा लंबा सा हमें कोई dot product करने के लिए दो वेक्टर्स दे दिए, अब ये कहानी तो बार बार करोगे नहीं। अगर आप उधर देखोगे तो बेसिकली वहां पे लिखा पता क्या हुआ है, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो वहां पे क्या लिखा हुआ है। वहां लिखा हुआ है कि ए डॉट बी जब मैंने किया तो आंसर आया आई कैप का Multiplication आई कैप के साथ दोनों वेक्टर का, जे का कॉफिशिएंट का Multiplication जे के साथ में, और के के कॉफिशिएंट का Multiplication के के साथ में आंसर आ गया। यही है कंपोनेंट फॉर्म में Dot Product, यही है बच्चों कंपोनेंट फॉर्म में Dot Product है क्या नहीं है भाई? अरे है क्या नहीं है मेरे भाई, है ना? ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्या क्लियर है? चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बेसिकली ये आई होप आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन है अपने पास में बच्चों, एक क्वेश्चन क्या है सुनना जरा ध्यान से। क्वेश्चन ये है बच्चों कि दो वेक्टर हैं, ए वेक्टर है उसकी value I cap plus three J cap minus two K cap, ठीक है, आपको खुद से सॉल्व करना है। और दूसरा वेक्टर है बी वेक्टर, यह है minus two I cap minus J cap minus K cap. ठीक है, आपको ए डॉट बी फाइंड करना है। ठीक है, क्या फाइंड करना बच्चों? ए डॉट बी फाइंड कीजिए, फाइंड ए डॉट बी। ठीक है, क्या फाइंड करना है? ए डॉट बी फाइंड करना है। ठीक है, क्लियर है? <clears throat> चलो पहले ए डॉट बी ही find, also find, find A dot B and angle between, A and B. सवाल बन गया प्रॉपर। आप पहले ए डॉट बी फाइंड कीजिए, फिर दोनों के बीच का एंगल फाइंड कीजिए। पहले आपको ए डॉट बी फाइंड करना है, फिर दोनों ही वेक्टर्स के बीच का एंगल फाइंड करना है। देखो बड़ा आसान है, बड़ा ही आसान है। बना दूं सॉल्यूशन, बना दूं? देखो ए डॉट बी है ना, कैसे करेंगे? ए को बी से डॉट करना है, ठीक है। ए का आई का कोफिशिएंट बी के आई के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए। उधर वन है, बी का कितना है, माइनस टू है, प्लस ए का आई का कोफिशिएंट बी के आई के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इधर तीन है, सॉरी जे के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर तीन है, इधर माइनस वन है। जे कैप माइनस के साथ है, मतलब उसका कोफिशिएंट माइनस वन है। प्लस के का कोफिशिएंट के के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस हो गया काम। तो बच्चों ए डॉट बी ये आया हमारे पास में माइनस दो, ये आ गया माइनस तीन और ये आ गया प्लस तीन, ठीक है। प्लस तीन से प्लस तीन कैंसिल आउट हुआ तो आ गया माइनस दो के बराबर। ए डॉट बी आ गया बेटा minus two. Obviously it will always come out as a number, क्योंकि दो वेक्टर का डॉट करते हैं तो जो भी निकलेगा वो एक नंबर ही निकलेगा, डेफिनेट है, इस बात की गारंटी है। और ये मैं नहीं दे रहा हूं, किसी से भी ले लेना, किताब में दी हुई है, ठीक, क्लियर है। अच्छा, पहले का निपटारा हो गया। अच्छा सर, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल कैसे निकालना है? अरे याद कर भाई, जब भी दो वेक्टर के बीच का एंगल दिया जाए तो दिमाग में आना चाहिए Dot Product. जब भी दो वेक्टर के बीच का एंगल पूछा जाए तो दिमाग में आना चाहिए Dot Product, ठीक है। देखते हैं Dot Product कैसे होगा। हम पता है कि ए डॉट बी जो होता है ना, वो होता है बच्चों ए बी कॉस थीटा, ठीक है। अगर हमें कॉस थीटा निकालना है, अगर हमें कॉस थीटा निकालना है तो क्या हम कॉस थीटा को लिख सकते हैं A dot B upon A का मैग्नीट्यूड इंटू बी का मैग्नीट्यूड? सर लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा ए डॉट बी अभी अभी निकाला कितना रहा, माइनस टू, तो लिख दिया बच्चों minus two divided by divided by A B. अब ए का मैग्नीट्यूड कितना है देख लो जरा, ए का मैग्नीट्यूड निकालें, मैग्नीट्यूड निकालना सिखाया था ना, आई कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस जे कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस के कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, तो आ जाएगा नौ और चार तेरह और एक चौदह, तो रूट फोर्टीन, ठीक है।
अब बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाल के दिखाइए भाई, कितना आ जाएगा? वही सेम कहानी है भाई, आई कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, जे कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर और के कैप के कोफिशिएंट का स्क्वायर, ठीक है। चार और एक पांच और एक छह, चार और एक पांच और एक छह, तो आ गया सिक्स, ठीक है। तो root fourteen into root six लिख दिया, ठीक है, ठीक है, ठीक है। फोर्टीन इंटू सिक्स करूंगा तो एटी फोर भी आ जाएगा, ठीक है, कितना भी आ जाएगा, एटी फोर भी आ जाएगा। तो कॉस थीटा बराबर आ गया minus two by root eighty four, तो थीटा बराबर आ गया cos inverse minus two by eighty four, मतलब जो भी है यही एंगल है दोनों के बीच का, वट एवर बी इट, जो भी है वो यही एंगल, ठीक है। निकल गया थीटा दो वेक्टर्स के बीच का। अरे सीख गए दो वेक्टर के बीच का एंगल निकालना, कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है, कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है क्या दो वेक्टर के बीच का एंगल निकालना, बस ऐसे ही निकाल दोगे, बस ऐसे ही निकाल दोगे, ठीक है भाई साहब। क्लियर है सभी लोगों को? अरे क्लियर है क्या? ठीक, चलो अब और सवाल देते हैं, देखो और सवाल कर लें, चलो सवाल करेंगे, बट पहले एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी सीख लेते हैं जो वेक्टर का एक्चुअल में सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण यूज है vector dot product का। अभी तक तो सीख लिया हमने कि दो वेक्टर के बीच का एंगल निकाल सकते हैं। ये भी सवाल दिया जाएगा कि दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, प्रूव करके दिखाओ, डॉट जीरो कर देना, खत्म कहानी, हो गया काम, ठीक। ओके जी सर, यहां तक की बात समझ में आ रही है। दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर मतलब उनका डॉट जीरो आना चाहिए भाई, सिंपल सी बात है, है ना। हाँ बहुत बढ़िया। अब क्या करना है भाई, अब एक सिंपल सा काम करना है, और वो सिंपल सा काम क्या है कि एक वेक्टर का अगर आपको दूसरे वेक्टर के ऊपर प्रोजेक्शन निकालना है या कंपोनेंट निकालना है तो भी आप लोग क्या कर सकते हो, dot product का यूज कर सकते हो। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मान लीजिए ये वेक्टर है ए, मान लीजिए ये वेक्टर है ए, ठीक है, दिस इज वेक्टर ए। ये वेक्टर है बेटा बी, क्या है ये, बी वेक्टर है। दोनों के बीच का एंगल है थीटा। मैंने कहा जी बिल्कुल सर थीटा ही दिखाई दे रहा है। अगर आप ए डॉट बी करते हैं, अगर आप ए डॉट बी करते हैं तो आप क्या करेंगे बेटा, ए डॉट बी करेंगे, आप बोलेंगे सर ये है ए बी कॉस थीटा के बराबर, ए डॉट बी के डेफिनेशन से तो यही आएगा, ठीक है। अच्छा एक मिनट के लिए मैं आपसे ये पूछूं कि what is the component Component of vector B along vector A. अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि बी वेक्टर का ए के अलोंग कंपोनेंट कितना है, तो आप कहोगे सर बी कॉस थीटा। अरे किसी भी वेक्टर का, किसी भी वेक्टर का थीटा के डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होता है? थीटा के डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होता है भाई? बी कॉस थीटा होता है। तो ये आ गया बी वेक्टर का कंपोनेंट बी कॉस थीटा, ठीक है ना। किसके अलोंग है? ए वेक्टर के अलोंग है। तो किसी भी वेक्टर का दूसरे वेक्टर के along vector find, component find करने में ये लॉ हमारी हेल्प करेगा। किसी भी वेक्टर का दूसरे वेक्टर के अलोंग, किसी भी वेक्टर का दूसरे वेक्टर के अलोंग क्या फाइंड करने में, एंगल फाइंड, कंपोनेंट फाइंड करने में, किसी भी वेक्टर का दूसरे वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट फाइंड करने में ये लॉ हमारी हेल्प करेगा। कैसे? अगर मैं कहूँ component of B vector along A, तो आप कहोगे sir B cos theta, theta के डायरेक्शन में आएगा बी कॉस थीटा, ठीक है। यानी कि क्या मैं यहाँ से बी कॉस थीटा की वैल्यू निकाल सकता हूँ? Yes, B cos theta is equals to आ गया A dot B divided by, इसको इधर भेज दो, मैग्नीट्यूड ऑफ ए, ठीक है। तो component of B along A जो है वो है बी कॉस थीटा, और इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं A dot B divided by A का मैग्नीट्यूड। यह है component of B along A. क्या है component of B along A? दोनों का डॉट, जो दो वेक्टर हैं, और जिसके अलोंग कंपोनेंट लेना उसको नीचे लिख देना है, जिसके अलोंग कंपोनेंट लेना है बेटा उसको नीचे लिख देना, मतलब उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो। क्या करेंगे, किसी भी एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट लेना, दोनों का डॉट लो और जिसके अलोंग कंपोनेंट लेना है उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो। सिंपल छे। आगे देखो, आगे देखो, आगे देखो, देखो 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 देखो, आगे ही तो देख रहे हैं सर, और कितना आगे देखें हैं। ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, देखो देखो अगेन देखो, अभी और कहानी होगी, थीटा है, ठीक है। मैं कहता हूं आपसे कि component, component of A along B, मतलब इस बार आपको ए वेक्टर का बी वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट बताना है। तो किसी भी वेक्टर का थीटा के डायरेक्शन में कंपोनेंट, मतलब इस वेक्टर का बी के अलोंग कंपोनेंट देखना है, तो किसी भी वेक्टर का थीटा के डायरेक्शन में कंपोनेंट जो आएगा वो आ जाएगा भाई ए कॉस थीटा, आ गया। अरे इस ए का इधर कंपोनेंट ए कॉस थीटा आ जाएगा, इधर ए साइन थीटा आ जाएगा, इसके परपेंडिकुलर है ना, थीटा के डायरेक्शन वाला कॉस होता है, ठीक। हमने कहा जी ये है ए कॉस थीटा, ठीक है, ये है ए कॉस थीटा। मैंने एक छोटा सा काम किया, मैंने ए का बी के साथ डॉट ले लिया, तो वो आया ए बी cos theta. तो ए कॉस थीटा को अलग लिखा, तो ए कॉस थीटा की वैल्यू हमारे पास आ गई A dot B divided by B. आ गई कि नहीं आ गई? अरे आ गई कि नहीं आ गई? ये आ गया अपने पास में component of A along B. A cos theta ही आना था, कितना आ रहा है? दोनों का डॉट डिवाइडेड बाय बी। अब इसे याद कैसे रखना है कि sir A dot B by A आएगा या A dot B by A आएगा, बी आएगा, A dot B by A आएगा या A dot B by B आएगा, ये कैसे याद रखेंगे और ये लॉन्ग टाइम तक कैसे याद रहेगा और हम बार बार सवाल में अटके नहीं, तुरंत ये हमारे से हो जाए, इसके लिए क्या उपाय है? बड़ा आसान है बेटा, बड़ा ही सिंपल है। कैसे कि एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर के अलोंग अगर आपको कंपोनेंट लेना है, if you want to take component of one vector along another vector, तो दोनों का सबसे पहले डॉट लिखो और जिसके अलोंग कंपोनेंट लेना है, देखो मैं यहां पे बी के अलोंग लिया था ए का कंपोनेंट, तो बी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड किया, और वहां पे मैंने बी का कंपोनेंट लिया था ए के अलोंग, तो जिसके अलोंग कंपोनेंट है, किसके अलोंग है? ए के अलोंग, तो ए के मैग्नीट्यूड से डिवाइड होगा। दोनों का डॉट तो आएगा ऊपर, जिसके अलोंग कंपोनेंट है उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन थी अपने वेक्टर के Dot Product की, ठीक है। अब इस पे ढेरों सवाल हैं, करते रहो, ढेरों सवाल हैं, करते रहो, उसमें क्या ही फर्क पड़ रहा है। अच्छा पीछे जा रहे हैं क्या अपन, और जाना किधर अपने को आगे? कैसे ढेरों सवाल हैं, देखो जरा ध्यान से, देखो जरा ध्यान से। क्वेश्चन है अपने पास में, ठीक, क्या कह रहा है question? Find component of vector A, vector A दे रखा है हमें I cap plus J cap, ठीक है, along vector B, B vector दे रखा है हमें बेटा, बी वेक्टर दे रखा है हमें थ्री आई कैप, ठीक है, प्लस फोर जे कैप। इस वेक्टर का इस वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट निकालना है, इस वेक्टर का इस वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट लेना है, ठीक है। अच्छा कैसे करेंगे, देखो ध्यान से, सॉल्यूशन बड़ा ही आसान है भाई। ए वेक्टर का बी वेक्टर के अलोंग कंपोनेंट निकालना है, ठीक है, तो जिसके अलोंग कंपोनेंट होता है Dot Product को उसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देते हैं। तो सीधा सीधा लिखेंगे A dot B divided by किसका मैग्नीट्यूड, किसके अलोंग ले रहे हैं, बी के अलोंग, तो बी का मैग्नीट्यूड, खत्म। ए लिखो इधर, बी लिखो इधर डॉट में, divided by B का मैग्नीट्यूड। अरे बी का मैग्नीट्यूड क्या है, अंडर रूट में थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, खत्म। अच्छा तो ये आ जाएगा, मतलब ये लिख लेना magnet component of A along B, B के अलोंग बी के मैग्नीट्यूड डिवाइड। आई को आई से, जे को जे से मल्टीप्लाई कर दो, तो इधर कितना आई का कोफिशिएंट वन, इधर कितना तीन, तीन को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री आ गया, ठीक है, प्लस जे को जे से मल्टीप्लाई कर दो, इधर जे का वन, इधर जे का कितना कोफिशिएंट है चार, तो वन को चार से मल्टीप्लाई किया फोर आ गया, divided by five. Nine plus sixteen under root में ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव, तो कंपोनेंट आ गया सेवन बाई फाइव यूनिट, जो भी है seven by five unit, seven by five unit. Simple है क्या, मतलब कुछ डिफिकल्ट लगा क्या आपको? Is it really difficult? हम्म हम्म अरे डिफिकल्ट है क्या? बोलो बोलो बोलो, डिफिकल्ट है क्या? कोई भी मतलब anything that you find difficult, कुछ ऐसा है जो डिफिकल्ट फाइंड कर रहे हो आप लोग? हम्म सोचो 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 भाई, अरे मेरे भाई सोचो तो सही है। हो गया काम, हो गया काम, अरे हो गया क्या काम, ठीक है ना। तो यही होगा बेटा। अच्छा कई बार ऐसा भी आएगा आप लोगों के पास कि एक वेक्टर दे रखा है, दूसरा वेक्टर दे रखा है, और आपसे कहेगा कि फाइंड द, मतलब एक वेक्टर दे रखा है, दूसरे वेक्टर में कोई वैल्यू खो गई उसकी, मान लो मतलब देयर इज अ वेक्टर और उसमें दूसरे वेक्टर की कुछ वैल्यू खो गई है, तो बोलेगा कि find the value of M, M मान लेते हैं कुछ चीज या कोई कांस्टेंट मान लेते हैं C, find the value of C so that these two vectors are parallel, perpendicular to each other. क्या कहेगा, find the value of this so that these two vectors are perpendicular to each other. जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि अपने दो वेक्टर मान लेते हैं अगेन क्वेश्चन के तौर पे, ठीक है। पहले मान लेते हैं अपन लोग ए वेक्टर, ठीक है, ए वेक्टर आ गया मान लो अपने पास में three I cap minus J cap, ठीक है। बी वेक्टर आ गया अपने पास में M I cap plus two J cap, ठीक है। इस तरह से दो वेक्टर अपन को दे दिए, ठीक है। क्लियर है? अरे क्लियर है क्या भाई? ठीक है। अब लिखा हुआ है कि find M so that A is perpendicular to B, मतलब m की वैल्यू फाइंड करो, इस तरह से आनी चाहिए कुछ कि ए बी के परपेंडिकुलर हो जाए। M की वैल्यू कितनी होगी कि ए बी के परपेंडिकुलर हो जाए। बिल्कुल सिंपल है। If two vectors are perpendicular to each other, क्या बेटा, इफ दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो बुरा मत मानना, दोनों का डॉट जो है वो जीरो होएगा क्या? तो दोनों का डॉट जो है वो जीरो होएगा क्या? होएगा क्या? अगर दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो दोनों का डॉट जो है वो जीरो होएगा क्या? बिल्कुल सही बात है, कर दो दोनों का dot zero. Three I cap minus J cap dot M I cap plus two J cap बराबर कर दो जीरो के। अगर दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं तो क्या दोनों ही वेक्टर्स का डॉट जीरो आएगा? जी सर बिल्कुल जीरो आएगा। ठीक है, आई के कोफिशिएंट को आई से मल्टीप्लाई करो तो थ्री एम आ गया, प्लस जे के कोफिशिएंट माइनस वन को मल्टीप्लाई करो टू से तो कितना आ गया, माइनस टू आ गया, बराबर आ गया zero. Three M minus two बराबर जीरो, तो एम की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री। दो वैल्यू एक दूसरे के दो वेक्टर परपेंडिकुलर होंगे तो, दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे तो उनका डॉट हमेशा जीरो आएगा, उनका डॉट हमेशा जीरो आएगा। अब इस पे बच्चों ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, अब वो आड़े टेढ़े मेढ़े कैसे ही बना लो उन्हें प्रैक्टिस के लिए, तो क्वेश्चंस डाले भी हमने प्रैक्टिस के लिए, बट हाँ हमें ये पता होना चाहिए कि मुद्दा क्या है। अगर मुझे दो वेक्टर के बीच का एंगल फाइंड करना है तो मैं Dot Product यूज करूंगा, दो वेक्टर को परपेंडिकुलर प्रूव करना है तो मैं Dot Product यूज करूंगा, एक वेक्टर का दूसरे के अलोंग कंपोनेंट निकालना है तो मैं Dot Product यूज करूंगा। ये यूज है। कभी सवाल आ जाए वेक्टर्स का तो हमें क्या करना है, दिमाग लगाना है कि पूछा क्या गया है। दो वेक्टर के बीच का एंगल पूछा हुआ है, दो वेक्टर्स का परपेंडिकुलर होना पूछा गया है, या फिर दो वेक्टर्स के लिए एक दूसरे के ऊपर कंपोनेंट पूछा गया है। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसी तरह से काम करूंगा Dot Product के थ्रू। और Dot Product जब भी लेंगे हम दो वेक्टर्स का तो बड़ी ही आसान और बड़ी ही सिंपल बात है बच्चों, जब भी आप दो वेक्टर्स का Dot Product लेगो जो भी निकलेगा वो स्केलर होगा, जो भी निकलेगा वो स्केलर होगा। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? तो Dot Product की कहानी तो यहीं पे खत्म होती है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ेंगे, जिसे हम vector product भी कहते हैं। That will be different from this, uh, particular method. और उसके बाद वेक्टर खत्म हो जाएगा, ठीक, और हम लोग स्टार्ट करेंगे फिर बेटा अपना जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, uh, मोशन इन वन डायमेंशन या motion in straight line के पैरामीटर्स। ठीक, वेक्टर समझने के बाद बहुत आसानी से समझ में आएगा वो सब, ठीक है ना। तो I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा। बाकी सभी बच्चों के साथ फटाफट फटाफट शेयर कर दीजिए। See you in the next class. Thank you so much.